हेलो दोस्तों, स्टडी Glows में आपका स्वागत है। तो दोस्त, आज से हम एक नई सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है wildlife sanctuaries in India. जी हाँ दोस्तों, आप लोग को मालूम है कि UPSC का एग्जाम आने वाला है, 27 जून को एग्जाम है प्रीलिम्स का। तो हर साल एक या दो क्वेश्चन जो होते हैं wildlife sanctuaries से भी आते हैं, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन जो होते हैं वो नेशनल पार्क से आते हैं। तो इसमें हमने क्या किया है, इसमें जो पिछले दो साल से सबसे ज्यादा जो wildlife sanctuaries न्यूज में रही हैं वो हमने उठाई है। क्योंकि देखिए, अब india में जो है वो 566 जो है, मतलब पाँच सौ छाछठ, 566 जो है wildlife sanctuaries हैं। अब सब तो आप पढ़ नहीं पाओगे क्योंकि बहुत ही ज्यादा मुश्किल होता है, ठीक है। अभी ये जितनी मैं पढ़ा रहा हूं ना, ये भी आपको याद नहीं रहेंगी अगर आप इसको बार बार रिवाइज नहीं करेंगे। तो इसमें हम जो है वो टॉप wildlife sanctuaries लेके आए हैं india की, जो पिछले दो तीन साल से बहुत ज्यादा न्यूज में रही है। उतना आपके लिए मोर देन सफिशियंट है, क्योंकि यार एक दो एक क्वेश्चन ही मैक्सिमम आता है इससे wildlife sanctuary से, ठीक है। ज्यादातर नेशनल पार्क से पूछे जाते हैं क्वेश्चन। तो अब एक क्वेश्चन के लिए आप पांच सौ छाछठ तो पढ़ नहीं लोगे, कोई भी नहीं याद रख पाएगा भैया, कोई रोबोट तो हो नहीं, ठीक है, तो कोई याद नहीं रख पाता है। तो जितनी हम इसमें पढ़ा रहे हैं बस इसकी पीडीएफ रिवाइज कर लेना, नहीं तो उसके शॉर्ट नोट्स बना लेना, ठीक है। अब wildlife sanctuary में सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है कि इसकी लोकेशन, लोकेशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि आपसे मैच द फॉलोइंग UPSC करवा सकती है, ठीक है। तो ये हम सीरीज लेके आए हैं और आपको मालूम है कि अब UPSC का आने वाला है एग्जाम, तो हम इसको क्या करेंगे कि मुश्किल से 10 या 12 लेक्चर, 10 या 12 लेक्चर में ये मैं खत्म करवा दूंगा wildlife sanctuary. मतलब 5 अप्रैल से पहले पहले ये सीरीज आपकी खत्म हो जाएगी, ताकि आपको सफिशिएंट टाइम मिले इसको रिवाइज करने का। तो इसको बार बार रिवाइज करते रहना, ठीक है। तो ये 2-3 साल से न्यूज में रही है जो मैं wildlife sanctuaries आपको पढ़ाने वाला हूं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। wildlife sanctuary एक ऐसा क्षेत्र होता है जहां जानवरों के आवास और उनके आसपास किसी भी तरह की गड़बड़ी से सुरक्षा की जाती है। और इन क्षेत्रों में मतलब wildlife sanctuary में पकड़ना, मारना या उनका शिकार करना सख्त मना होता है, ठीक है। तो ये wildlife sanctuaries की एक डेफिनेशन थी छोटी सी। अब हम चलते हैं wildlife sanctuaries की तरफ। देखिए, सबसे पहले है नौरादेही wildlife sanctuary. सबसे पहले आप इसका मैप देखिए, ये देखिए नौरादेही wildlife sanctuary का मैप है, ठीक है। अब ये wildlife sanctuary जो है वो एमपी में है, मध्य प्रदेश में ये wildlife sanctuary लोकेटेड है। और ये कौन कौन सी सिटीज को कवर करती है मध्य प्रदेश के? एक है सागर, ये है सागर, ठीक है, ये दमोह, दमोह सागर, ये दो को कवर करती है। उसके बाद आपका नरसिंहपुर और रायसेन, ये चार सिटीज को कवर करती है नौरादेही wildlife sanctuary. और ये wildlife sanctuary जो है वो एमपी में लोकेटेड है। फिर से बता दे रहा हूं, सागर, दमोह, रायसेन और नरसिंहपुर, ये चार सिटीज को जो है कवर करती है नौरादेही wildlife sanctuary. और ये लार्जेस्ट wildlife sanctuary है मध्य प्रदेश की। इसका एरिया जो है ये ग्यारह सौ सत्तानवे मतलब 1197 किलोमीटर में ये फैला हुआ है wildlife sanctuary, मतलब लार्जेस्ट wildlife sanctuary है मध्य प्रदेश की। और मैंने बताया ना, ये सागर, दमोह, नरसिंहपुर और आपका रायसेन डिस्ट्रिक्ट को कवर करती है। और जबलपुर से 90 किलोमीटर दूर है और सागर से 56 किलोमीटर दूर है।
और इसको wildlife sanctuary जो है वो 1975 में बनाया गया था, ठीक है। तो इसकी लोकेशन याद रखना, सागर, दमोह, नरसिंहपुर, रायसेन, इन चार सिटीज को कवर करती है और इसको सेंचुरी जो था वो 1975 में बनाया गया था। मैप देख लिया हमने। अब फौना देखिए, मतलब एनिमल्स देखिए यहाँ पे। यहाँ पे आपको Bengal tiger, Indian leopard, striped hyena, wild dog, Bengal fox, mugger crocodile, golden jackal, smooth Indian otter, sloth bear, monitor lizard, mugger crocodile, turtle, tortoise, Indian wolf, ये आपको यहाँ पे जानवर देखने को मिलेंगे। अब हम देखते हैं विक्रमशिला गैंजेटिक डॉल्फिन सेंचुरी। देखिए सबसे पहले इसका मैप देखिए, ये है विक्रमशिला गैंजेटिक डॉल्फिन सेंचुरी, ठीक है, और ये बिहार के भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। तो ये भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है और ये गैंजेटिक डॉल्फिन्स का एक प्रोटेक्टेड एरिया है और इसको नोटिफाई किया था 1991 में। अब इसको हम देख लेते हैं। देखिए ये बिहार के भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है और ये wildlife sanctuary जो है भागलपुर जिले के सुल्तानगंज से कहलगांव तक गंगा नदी का 60 किलोमीटर लंबा खंड है, ठीक है। विक्रमशिला गैंजेटिक डॉल्फिन सेंचुरी को 1991 में नोटिफाइड किया गया था और ये गैंजेटिक डॉल्फिन्स का प्रोटेक्टेड एरिया है, ठीक है। और इसको नेशनल और गैंजेटिक डॉल्फिन आपको मालूम है ये नेशनल एक्वेटिक एनिमल है india का। गैंजेटिक डॉल्फिन ये इंपॉर्टेंट है, ये नेशनल एक्वेटिक एनिमल है india का। मैप हमने देख लिया है। अब यहाँ पे आप देखिए जानवर कौन कौन से मिलेंगे, जैसे कि आपको black kite, black winged kite, shikra, crested serpent eagle, species like eastern imperial eagle, greater spotted eagle, Indian spotted eagle, Pallas fish eagle, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब हम आते हैं गहिरमथा मरीन सेंचुरी। देखिए ये गहिरमत, गहिरमथा मरीन सेंचुरी ये उड़ीसा में लोकेटेड है, ठीक है। गहिरमथा मरीन सेंचुरी जो है ये उड़ीसा में लोकेटेड है। अब देखिए गहिरमथा मरीन सेंचुरी जो है ये wildlife sanctuary है जो उड़ीसा में लोकेटेड है और ये बहुत ही ज्यादा पॉपुलर टूरिस्ट डेस्टिनेशन है जहां पे बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं यहाँ पे, ठीक है। और ये ओलाइव रिडले टर्टल के लिए दुनिया का सबसे बड़ा घोंसला बनाने वाला समुद्र तट है, ठीक है। और ये उत्तर में धामरा नदी के मुहाने से लेकर दक्षिण में ब्राह्मणी नदी के मुहाने तक फैला हुआ है। तो ये ओलाइव रिडले टर्टल का दुनिया का सबसे बड़ा घोंसला बनाने वाला समुद्र तट है। ये उड़ीसा में लोकेटेड है गहिरमथा मरीन सेंचुरी। तो हमने इसका जो था मैप देख लिया, ये है गहिरमथा मरीन सेंचुरी और ये उड़ीसा में लोकेटेड है। अब हम आगे देखते हैं फनसात wildlife sanctuary. देखिए पहले इसका मैप देखिए, फनसात wildlife sanctuary का पहले हम मैप देखते हैं। देखिए ये wildlife sanctuary जो है ये लोकेटेड है महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के रायगढ़ के मुरूद और रोहा तालुकास में लोकेटेड है ये, ठीक है। तो ये रायगढ़ के मुरूद और रोहा तालुकास में लोकेटेड है और ये wildlife sanctuary जो है वो महाराष्ट्र में है। अब हम और देख लेते हैं। देखिए wildlife sanctuary जो है ये मुरूद और रोहा तालुकास में लोकेटेड है रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट के।
जो कि है महाराष्ट्र में। और इसको 1986 में क्रिएट किया गया था ताकि कोस्टल वुडलैंड इकोसिस्टम को प्रिजर्व किया जा सके, जो कि है वेस्टर्न घाट्स में। अब देखिए फॉरेस्ट यहाँ पे आपको मिल जाएंगे semi evergreen, evergreen mixed deciduous और ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट। उसके बाद यहाँ पे एनिमल्स देखिए, Indian giant squirrel, muntjac, hyena, leopard, Bombay earth snake, Ceylon cat snake, sambar, mouse deer, python, ये सब आपको यहाँ पे जानवर देखने को मिलेंगे। अब हम देखते हैं मलाई महादेश्वर wildlife sanctuary. देखिए मलाई महादेश्वर wildlife sanctuary या माले महादेश्वर wildlife sanctuary, ये एक प्रोटेक्टेड wildlife sanctuaries है जो कर्नाटक के ईस्टर्न घाट्स में लोकेटेड है। ठीक है, ये कर्नाटक के ईस्टर्न घाट्स में लोकेटेड है और ये सेंचुरी जो है वो कर्नाटक के चामराजनगर डिस्ट्रिक्ट में लाई करता है। ठीक है, अब हम बात करेंगे, ये मैसूरू के 140 किलोमीटर की दूरी पे है और बेंगलुरु से 210 किलोमीटर की दूरी पे है। इस सेंचुरी को स्टेब्लिश किया था 2013 में और इसका एरिया जो है वो 906 किलोमीटर के, के किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। ठीक है, तो 906 किलोमीटर में फैला हुआ है इसका पूरा एरिया। तो ये सेंचुरी जो है वो कर्नाटक के ईस्टर्न घाट्स में लोकेटेड है और लाई करता है चामराजनगर डिस्ट्रिक्ट में, जो कि है कर्नाटक में। फौना देखिए, यहाँ पे आपको एलिफेंट्स मिलेंगे, टाइगर मिलेगा, कोलेगल ग्राउंड गेको मिलेगा, gaur, wild boar, leopard, dhole, spotted deer, barking deer, four horned antelope, black naped hare, chevrotain, common langur, bonnet macaque, honey badger, ये सब आपको यहाँ पे जानवर देखने को मिलेंगे। तो ये दोस्तों आज हमने 5 wildlife sanctuaries देखी, इसके नोट्स बना लेना, नहीं तो मैं पीडीएफ इसकी आपको प्रोवाइड करा दूंगा, टेलीग्राम चैनल से आप डाउनलोड कर सकते हो या हमारी वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हो। देखो कुछ हमारी वेबसाइट जो है अभी चल नहीं रही है, ठीक है, कुछ टेक्निकल इशू हो गया उसमें, तो इस वजह से अभी चल नहीं रही है, लेकिन एक दो दिन में, दो तीन दिन में वो चालू हो जाएगी वेबसाइट। तो वहां से आप जो है ये जितनी भी पीडीएफ्स है वहां पे अपलोड होने लगेगी और वहां से आप ये डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, तो यही दोस्तों एक छोटा सा लेक्चर था, यही एक लेक्चर था दोस्तों। तो ये मैंने 5 wildlife sanctuaries जो है वो कवर किए हैं, इसके नोट्स बना लेना, नहीं तो मैं पीडीएफ तो प्रोवाइड करा ही दूंगा आपको। ठीक है, तो यही एक लेक्चर था, अगली वीडियो के साथ बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।